latest news update के लिए आज ही हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और साथ ही बेल आइकॉन को दबाना ना भूलें। हरियाणा के Jhajjar में चल रहे पशु मेले में हिसार से एक ऐसा भैंसा बिकने आया है जिसकी कदकाठी देख लोग इसे छोटा हाथी कह रहे हैं। भैंसे के मालिक ने इसकी कीमत 20 करोड़ से अधिक बताई है। हीरा अपने सीमन से पशु मालिक को हर साल करीब 1.5 करोड़ रुपए दिलाता है। लगभग 5.5 फीट ऊंचे और पशु मालिक के दावे के अनुसार देश के सबसे चौड़े मुर्रा नस्ल का भैंसा हीरा है। इसकी उम्र 4.75 साल की है। मेले में पहुंचे हिसार जिले के गांव सिंघावा खास के व्यापारी कपूर के अनुसार इसकी रूटीन की खुराक में सुबह शाम 1 किलो घी शामिल है। उनके अनुसार हीरा की खुराक में रोजाना 5 किलो दूध, 250 ग्राम देशी घी, 2 किलो चने की चूरी, हरा चारा, सेब, काजू बादाम और भूसा शामिल है। गर्मी में ये परिवार की सदस्य की तरह एसी में सोता है। हीरा मुक्तसर में आयोजित oil India championship में पहला स्थान का हासिल किया था। यह रोजाना औसत करीब 500 सीमन की डोज देता है। एक डोज की कीमत 300 रुपये होती है। खास बात यह है कि हीरा की मां मुर्रा नस्ल की भैंस लक्ष्मी 2013 में 25 लाख रुपए की बिकी थी। लक्ष्मी ने 28 लीटर दूध का रिकॉर्ड कायम किया था। हीरा की मां लक्ष्मी को आंध्र प्रदेश के पशु मालिक ने 25 लाख में खरीदा, जिसने बाद में 32 लीटर दूध देकर लिम्का बुक ऑफ रिकॉर्ड में स्थान बनाया। अब इसका बेटा अपने सीमन से पशु मालिक को हर साल करीब 1.5 करोड़ रुपए दिलाता है। पशु मालिकों का कहना है, भैंसे की कीमत उसके द्वारा तैयार सीमन से आंकी जाती है। एक भैंसा 4 दिन में सीमन तैयार करता है। एक डोज की कीमत करीब 300-400 रुपए है। भैंसे की औसत उम्र करीब 10 से 12 साल होती है। भैंसा अपनी औसत उम्र में कितना सीमन तैयार करता है, उसी सीमन की कीमत के आधार पर भैंसे की कीमत तय की जाती है। पशुपालकों का कहना है, मुर्रा नस्ल के भैंसा का सीमन सबसे अधिक महंगा बिकता है।